आत्मरक्षा करना भी तो उन्होंने ही सिखाया। अब जब मर जाएँगे तो फिर कौन आत्मरक्षा करना सिखाएगा? जब हम ही नहीं रहेंगे, शरीर नहीं रहेगा तो कहाँ का कानून, कहाँ का संविधान, कहाँ की विचारधारा सब शून्य हो जाएगी। तो आत्मरक्षा करना ही तो एक कानून है। आपने संविधान पढ़ा?
आत्मरक्षा जी बिल्कुल, लेकिन आप जिस तरह से बुलडोजर की बात करते हैं, नहीं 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 नहीं, आत्मरक्षा इलॉजिकल नहीं है, लेकिन लोगों के घर पर बंदूक, बुलडोजर, क्रेन अगर आने,
क्या आत्मरक्षा अनलॉजिकल है my dear सिस्टर? वो भी आत्मरक्षा है। अच्छा एक बात और अंतिम हम बोल देंगे, हमारी प्यारी बहन आपकी जय हो, आपके साथ एक नाता है कि आप भी हनुमान भक्त हो। अंतिम बोल देते हैं कि आज हमको जिन जिन को आज दिखाना था पूरे भारत को हमने दिखा दिया कि भ्रम फैलाना बंद कीजिए। और हम फिर कहते हैं कल का दरबार लगना है, उनको खबर भेज दीजिएगा, नहीं तो आज के बाद हमसे इस प्रकार से कोई भी न्यूज़ चैनल बात नहीं करेगा उस आदमी के बारे में, उसको हम भगोड़ा घोषित कर देंगे।
अच्छा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी एक सवाल बस आखिरी, बस ये मेरा वादा आखिरी, ये बता दीजिए आप, ठीक है, आप ये बताइए आप शादी कब कर रहे हैं? आज सोशल मीडिया पर आप खूब ट्रेंड में छाए हुए हैं, सब पूछ रहे हैं धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ने कि आपने लिए आ,
<laughs> बहन आप हमारी आज हमार आप हमारी बारात में आना, हम बहुत जल्दी विवाह करेंगे।
लेकिन वायरल बहुत हो रहा है कि आपको लेकर, एक साध्वी जी को लेकर खूब वायरल होती रहती हैं खबरें, खूब बातें होती रहती हैं कि फाइनल हो चुकी हैं बातें, क्या है, क्या आ, उस पर कुछ आप बोलना चाहेंगे?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म हम्म
ये, ये मिथ्या और झूठ है, ये गलत मिथ्या और झूठ है। और जब भी करेंगे डंका बजा करके करेंगे।
तो लड़की पसंद कर ली है आपने?
अच्छा बहन बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप सामने आएगा, कुछ बातें सामने समझ में आई। कल दरबार लगना है, अगर हो सके तो आपको बहुत प्रश्नों के उत्तर कल दरबार में मिल जाएंगे। आ जाओ, आकर के बैठ करके देखो, और फ्लाइट का टिकट आज रात को ही करवा लो, कल पनीर हम खवाएंगे बहन।
चलिए धीरेन्द्र जी, आप हमारे साथ, आपके पास वक्त की कमी है, बस चलिए कंगन को आरसी क्या ये बताइए, नहीं नहीं एक और एक और सवाल आया है आपका, आपका ये इंटरव्यू लाइव जा रहा है, इस इंटरव्यू में एक सवाल और आया है तो वो और पूछ लेती हूँ।
हाँ भाई, कंगन को आरसी क्या? हाँ, हाथ कंगन को आरसी क्या? हाँ, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। हाँ,
एक माइंड रीडर है, वो कह रही हैं कि हम भी माइंड रीडिंग करके हजारों की भीड़ में से नंबर बता देते हैं, आ, नोट पे क्या नंबर लिखा है, क्या सीरियल ऑर्डर है, ये सब बता देते हैं, तो आप उनसे अलग कैसे हुए?
हम नंबर नहीं बताते हैं, बहुत बड़ी कृपा है ये हमारे ऊपर। ना तो हम मोबाइल नंबर बताते हैं, हम ना नंबर बताते हैं, ना ये कोई घोषणा करते हैं, ना हम कोई जादूगर हैं, ना हम कोई इन सब चक्करों में पड़ते हैं। और कृपा में और रीडिंग में, अच्छा रीडिंग ये होती है जब व्यक्ति सामने हो। आज हमने दरबार आपने देखा नहीं है, क्या है आपका, आपका जो अनुभव है ना आज का बहुत अधूरा अनुभव है इस लाइव डिबेट में।
नहीं देखा है हमने, देखा है हमने देखा है, हमने पूरा देखा है, आप पर्ची पर लिखकर बता रहे थे, लोगों के नाम बता रहे थे।
आपको आज का दरबार देखना चाहिए था। हमने आपके एक पत्रकार को कहा था, किसी पत्रकार को, कि हमने पहले से ही पर्चा बनाकर रख दिया था, अब ये माइंड रीडिंग से बाहर विषय।
हम्म अच्छा, तो आप ये कह रहे हैं अगर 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 मैं अपने साथ, ठीक है ठीक है ठीक है धीरेन्द्र जी, मैं मैं एक मैं एक आपसे पूछ रही हूं कि अगर मैं अपने साथ दो लोगों का लेकर आती हूं जिनको पहले से नहीं बताती हूं कौन वो लोग हैं, उनके बारे में आप अपने दरबार में सब कुछ बता देंगे?
अरे हमने पहले से बना के रख दिया था कि आप उठा करके लाइए, जिसका लाएंगे उसी का निकलेगा, बस यही नाम सुनिए।
आपके पास वो दिव्य शक्ति है?
देखो, जो हमें आज्ञा लगेगी, जो उनका प्रश्न मनोभाव का होगा वो हम लिख देंगे। जो हमें गुरु कृपा होगी, आपके कहने पर या आपके प्रमाण पत्र के लिए हम दरबार नहीं लगाएँगे। दरबार में लेकर आइए, राम नाम का उनसे जाप करवाइए, फिर अर्जी लगेगी।
यानी मतलब आपका मन होगा तो बताएँगे, नहीं होगा तो नहीं बताएँगे, ये है ना मामला?
आठ बज गए हैं, अब दूसरी जगह जाना है।
श्योर शॉट कुछ नहीं है।
फोन पे है क्या?
हाँ
हमारा कोई मन नहीं होता है, शक्तियों का मन होता है।
हाँ हाँ। तो शक्तियों का मन, अगर हम लोग दिल्ली से आएँगे स्पेशली आपके पास, अगर अगर दिल्ली से स्पेशली आपके पास आएँगे तो ऐसा भी हो सकता है कि गुरु प्रेरणा नहीं हो, आप ना बता सके वहां पर कुछ, आपको कुछ समझ ना आए,
जो गुरु प्रेरणा, इष्ट प्रेरणा है, उसका मन होता है। दरबार में आकर देखिए। धन्यवाद। लाइए दूसरा एक रह गया है, रुक जाओ एक मिनट, वहां फोन लगा दो उनको।
ऐसा भी हो सकता है।
हैं? फिर से बोलिए।
अगर हम आपके पास आए और आपको उस वक्त गुरु प्रेरणा ना मिले तो ऐसा भी हो सकता है कि आप कुछ ना बता पाए, आपको कुछ नहीं समझ में आए, कोई जवाब ना हो आपके पास, ऐसा भी हो सकता है।
हम यहाँ जरा दूसरी न्यूज वाले लाइव चल रहे हैं तो वो परेशान हो रहे हैं।
दरबार से हम खाली हाथ लौट जाएं।
हाँ, आप देखो देखो, हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, दरबार में आकर के आप बैठिए, सीताराम जप करिए।
हम्म।
दरबार खाली हाथ कौन लौटता है? सीताराम नाम का जप और दरबार में बैठने भर से सामूहिक अर्जी मात्र से ही कल्याण हो जाता है।
पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी हमारे साथ हैं। महाराज जी, आपका स्वागत है न्यूज नेशन पर। ये बताइए कि आपने तो आज खुला दरबार भी लगा दिया, लेकिन आपके चैलेंज देने वाले,
बहुत बहुत धन्यवाद बहन जी।
आपको चैलेंज देने वाले अभी भी संतुष्ट नहीं हैं। वो कह रहे हैं ये दरबार जो है वो छतरपुर धाम में ही क्यों लगा रहे हैं, ये चमत्कार सिर्फ धाम तक ही क्यों सीमित है?
उनको कभी कर नहीं सकते, ये रावण के खानदान के हैं। आज चार लोगों लो, लाख लोगों के बीच और चार लाख लोगों के बीच और पूरे देश की मीडिया, नेशनल मीडिया आज वहां सामने थी। तुम आपने लाइव चलाया कि नहीं?
हम्म
और लाइव चलाया होगा तो उसमें आज देखा होगा सनातन का झंडा गड़ गया, चुनौती देने वाले के मुंह पर तमाचा लग गया है। और आप हमें सफाई देने की आवश्यकता नहीं है, जिसको जरूरत हो लिंक पर जाकर देख ले, अथवा कल फिर दरबार रायपुर छत्तीसगढ़ में लगेगा, उसको देख ले।
ठीक है, एक बात बताइए, मैं आपसे समझना चाहती हूँ कि लोगों को जरा ये समझाइए कि ये आपको जो ये कृपा प्राप्त है ये आखिर कैसे मिली है, ये कृपा कहाँ से आई है, किस तरह से आपको ये शक्ति मिली है, थोड़ा समझाइए ताकि लोगों को भरोसा हो सनातन की शक्ति में।
बहुत अच्छा प्रश्न है। हमारे परंपरा में तीन पीढ़ियों से दरबार लग रहा। हमारे दादा गुरुजी भी दरबार लगाते थे, दादा गुरुजी के पूर्व में भी एक संत थे, वो भी आ, उन पर भी कृपा थी। तीसरी पीढ़ी में हम हैं और ये बचपन से ही हम बागेश्वर बालाजी के चरणों की सेवा में हैं। सनातन में मंत्रों की ताकत का प्रत्यक्ष प्रमाण बागेश्वर बालाजी का दिव्य दरबार है। भारत के इतिहास में पूरी नेशनल टीवी के सामने, चैनल के सामने आज तक किसी भी पादरी या मौलवी ने नहीं दिखाया होगा, लेकिन भारत के इतिहास में पहली बार आज रायपुर में बागेश्वर बालाजी ने झंडा गाड़ा है।
ठीक है, आपने रायपुर में झंडा गाड़ा है, आपके अपने लाखों अनुयायी हैं जो आप में भरोसा रखते हैं, उस गद्दी में भरोसा रखते हैं, उसकी शक्तियां अपनी जगह हैं।
भारत में बालाजी में, बालाजी
बालाजी में आपके आपके ऊपर भी लोगों का अटूट भरोसा है, लेकिन आप करते क्या हैं? आप आप क्या दावा कर रहे हैं कि आप लोगों का भूत भविष्य बता देते हैं, आप लोगों के कष्ट हरने की शक्ति रखते हैं, उस पर्ची में क्या लिख कर देते हैं, क्या चमत्कार करते हैं? बालाजी की कृपा से ही अगर हम कहें तो।
कोई भी दावा नहीं करते। हम ये भी नहीं कहते हैं कि हमारे पास आने से आपका कैंसर ठीक हो जाएगा, रोग ठीक हो जाएगा या ऐसा हो जाएगा। हमारे पास में कुछ भी ऐसा नहीं है। हमें तो जो बालाजी का आभास लगता भटके हुए रास्ते के लोगों को मार्ग दिखाने का, भाई ऐसा करो, ईश्वर से प्रार्थना करो। और ईश्वर से प्रार्थना करना 25 अनुच्छेद के अंतर्गत लॉजिक है, धार्मिक मौलिक अधिकार है। तो हम अपने इष्ट का प्रचार कर रहे हैं और इष्ट के प्रचार के साथ साथ बागेश्वर हनुमान जी से जोड़ रहे, जैसे अन्य लोग भी अपने अपने धर्म को बढ़ा।